आगे देखते हैं, क्योंकि लगता है वहाँ पे प्रॉब्लम हुई है। आ, मैं कंबाइन कर दूँगा सारे वीडियोस को। तो मैं क्या करता हूँ कि उसके हाथ पे लेट जाता हूँ in my full length. He covered me with the ends of the handkerchief and took me home. ठीक है, अपने रुमाल से ही दोनों तरफ मुझे लपेट लेता है और मुझे अपने घर पे ले जाता है। After reaching home the farmer called his wife. जैसे घर पहुँचता है उसने अपनी पत्नी को बुलाया। His wife too was a giant woman like him. उसकी पत्नी भी उसी की तरह विशाल थी। She was sixty feet height, उसकी भी हाइट लगभग सिक्सटी फीट थी। He showed me to her. ठीक है, कहता है कि उसने मुझे दिखाया। At first she screamed and ran back frightened. पहले तो वो चिल्लाती है और डर के मारे भाग जाती है। If seeing a spider or a lizard, ठीक है, जब वो देखती है कि जैसे कि स्पाइडर होता है या फिर छोटा मकड़ी या फिर लिजर्ड छिपकली होती है, it took her husband a long time to remove her fear. ठीक है, फिर लंबे समय के बाद उसका पति जो होता है उसके डर को दूर कर देता है। She watched me carefully and slowly began to touch me. ठीक है, फिर क्या है कि वो ध्यानपूर्वक देखती है, फिर उसको टच करती है एंड लिफ्ट मी और उसे उठा लेती है। She behaved very kind kindly with me. उसने मुझे नम्रता के साथ व्यवहार किया। It was lunch time, अभी जो था समय लंच का था। So all the people in the family took their seat in the table at the table. सारी फैमिली के लोग क्या करते अपनी अपनी टेबल पर बैठे हुए थे, टेबल पे अपनी सीट पे बैठे थे। They were a small family the farmer. ठीक है, वह एक छोटी फैमिली थी किसान की। His wife, three children, तीन बच्चे एंड एन ओल्ड ग्रैंड मदर और उसकी दादी। There was only one good dish of delicious food as I could smell. वहाँ पे सिर्फ एक ही तरह का भोजन बना होता है जिसको मैं स्मेल कर सकता था। It was brought on huge plate about twenty four feet in diameter. एक बड़ी सी प्लेट में लाया गया था जो लगभग चौबीस फीट की डायमीटर में था। The farmer put me on the table which was thirty feet height. जो फिर क्या होता है कि किसान जो होता है उसको टेबल पे रख देता है जो तीस फीट ऊंचाई पे था। I was terribly frightened and kept as far as I could from the edge of the table. ठीक है, मैं डर जाता था जब भी मैं किनारे जाया करता था टेबल के, क्योंकि बहुत हाइट पे था। The farmer's wife place some food before me. ठीक है, किसान की पत्नी ने मेरे सामने कुछ खाना रखा। I bowed low to the farmer and his wife and began to eat. ठीक है, फिर क्या करता है Gulliver जो झुक जाता है किसान को और उसकी पत्नी के सामने। ठीक है, मतलब कि एक तरह से आ, जो है उस जब खाना दिया जाता है तो खाने के लिए धन्यवाद करता है। All were delighted to see me eat. ठीक है, सभी लोग खुश होते हैं जब मैं खाना स्टार्ट करता हूँ। Then the mistress sent her maid to fetch a small medicine cup. ठीक है, उसके बाद क्या होता है कि एक दाई रहती है उसको भेजा जाता है आ, कि वो एक छोटे से कप में मेडिसिन लेकर आए। ठीक है, It held about three gallons of drink. ठीक है, उसमें लगभग तीन गैलन पानी आ सकता था, इतना मतलब कप था वो। With great difficulty I lifted the cup in both hands. ठीक है, बड़ी मुश्किल के साथ क्या होता है कि मैं उसको उठाता हूँ अपने हाथों से। Then in in a most respectful manner drank to the their leth their health. ठीक है, फिर क्या होता है उसको मतलब कि किसी तरह से उठा करके वो पी लेता है अपने स्वास्थ्य के लिए। The drink tasted good, लेकिन उसका जो टेस्ट था वो भी अच्छा था। I spoke out words loudly in their praise. ठीक है, मैंने सा धन्यवाद करता हूँ प्रशंसा के साथ। It made them all laugh heartily. ठीक है, जिस और इस वजह से क्या होता है सारे लोग हंसते हैं दिल से। I almost fainted with the laughing noise, और उनकी आवाज़ सुन करके मैं लगभग बेहोश हो जाया करता था क्योंकि आवाज़ बहुत तेज़ हुआ करती थी। Now the farmer made a sign for me to come his side. ठीक है, फिर किसान एक इशारा करता है कि उसके बगल में आए। As I walked I tumbled against a crust of bread and fell flat. ठीक है, आ, वो जाता है लेकिन क्या होता है कि ब्रेड के टुकड़े की वजह से क्या होता है, आ, उसका टुकड़ा होता है उसके ऊपर या फिर उसकी वजह से क्या गिर जाता है। I got up at once and saw that good people. मैंने क्या पाया कि जो देखा वो लोग काफ़ी अच्छे थे, good people, and were all standing around, जो चारों तरफ खड़े थे। I took my hat, waved it over my head and bowed low three times. ठीक है, तो अपने हैट को उतारता है और मतलब कि सिर झुका करके उनको आत आभार प्रकट करता है। ठीक है, तीन बार। They were glad to see that I was not hurt. ठीक है, वो ये देख करके खुश हो जाते हैं कि उसको कि, किसी प्रकार की चोट नहीं लगी। Just then I youngest son of the farmer, a boy of ten. अब क्या था नेक्स्ट, उसका जो सबसे छोटा लड़का था जो किसान का, लगभग दस साल का रहा होगा, took me up by the legs and held me in the air. ठीक है, वो मुझे उठाता है मेरे पैरों को पकड़ करके और हवा में उछाल देता है। I was shaking all over with fear. ठीक है, वो डर के मारे मतलब कि कांपने लगा। But his father snatched me from him, लेकिन उसके पिता ने उसे छीन लिया and scolded him for his bad manner, और उसको मतलब कि इस व्यवहार के लिए उसको डांटता है किसान। When we were half way through the lunch the pet cat jumped upon the lap of mistress. ठीक है, यहाँ पर जब जैसे ही लंच ख़त्म होने वाला था, आधा हुआ था, उसका एक पालतू बिल्ली थी जो मतलब कि उसके गोद पर उछल करके चढ़ गई थी, जो मतलब कि उसकी वाइफ थी। When I heard the purring noise of the cat, कहता है कि जब मैं बिल्ली की आवाज़ को सुना, I turn my head, मैं उसकी तरफ देखता हूँ, the animal was three times the size of an ox.
वो जो बिल्ली थी वो मतलब कि आ, किसी बैल की तीन गुना थी। Its frightening look made me trembling ठीक है, जिसको देख करके मैं काफ़ी डरने लगा और मैं कांपने लगा। I could not move out of fear मैं डर के मारे वहाँ से हिल भी नहीं सका। Three dogs of the farmer also came into the room for the left over ठीक है, खाना का जो बचा हुआ था उसकी बचे हुए खाने को खाने के लिए क्या होता है किसान के तीन कुत्ते अंदर रूम में आ गए। One of them was a mastiff एक कुत्ता जो मैस्टिफ प्रजाति का था the size of four elephants and the two others उसकी साइज़ लगभग चार हाथियों के बराबर की होगी। ग्रे हाउंड्स दूसरे प्रजाति का कुत्ता था somewhat taller than the mastiff but not so big ठीक है ग्रे हाउंड जो था वो बहुत ही लंबा था लेकिन मैस्टिफ से बड़ा नहीं था। When the lunch was almost over a nurse came it with years old baby in her arms आगे पर क्या होता है कि जब खाना ख़त्म हो जाता है तो एक नर्स आती है, ठीक है, जो एक साल के बच्चे के साथ थी, उसके बाहों में। The baby stretched his hands toward me बच्चा होता है, अपने बाहों को फैला लेता है मेरी तरफ। The mistress took me up and gave to him वो क्या करती है, उसको ले लेती है और उसे देती है। The baby caught me by the medulla and pushed my hand head in his mouth बच्चा जो होता है वो मुझे पकड़ लेता है बीचों बीच से एंड मेरे सिर को अपने मुंह में डालने की कोशिश करता है। I screamed so loudly that he became frightened and let me drop ठीक है, फिर मैं डर जाता हूँ, फिर क्या होता है कि वो मुझे छोड़ देता है। The mistress held out her apron to save me from injury from falling down तो जो मिस्ट्रेस जो दासी होती है, दाई जो होती है एक तरह से कह सकते हैं, वो उठा लेती है, ठीक है, और अप्रन में से बचा लेती है उसको और देखती है कि गिरने की वजह से उसे कहीं चोट नहीं लगी है। After lunch the farmer went back to his field और लंच के तुरंत बाद क्या होता है कि किसान जो होता है अपने खेत पे चला जाता है काम करने के लिए। From his voice and gesture उसकी आवाज़ उसके इशारे से I knew that he gave his wife instructions to take good care of me वो मतलब कि कहता है अपनी पत्नी को उसका ध्यान रखे। ठीक है the mistress had a daughter about ten years old जो उसकी वाइफ रहती है, उसका एक लड़की होती है जो बारह बारह साल की होगी। She was about forty feet for tall जो चालीस फीट लंबी थी। She was an expert with her needle और वो काफ़ी एक्सपर्ट थी needle and made fine dresses her for doll और उसको अच्छे से अपनी गुड़िया के लिए कपड़े बनाने आते थे। She and her mother made a bed for me in the doll's cradle. तो क्या होता है, वो और उसकी माँ जो है एक अच्छा सा बेड बनाती है जो मतलब कि गुड़िया का क्रैडल जैसा होता है। They put me in the cradle and put the cradle on the hanging shelf for fear of rats. ठीक है, तो क्रैडल में उसको रख दिया जाता है एंड एक हैंगिंग शेल्फ लटका दिया जाता है ताकि क्या हो कि अगर कभी किसी चीज़ से डर हो तो वो उसको बचा सके। Shelf for fear of rats, ठीक है, जिससे वो चूहे से न डरे। The rat were as large as mastiffs, ठीक है, चूहे भी तो इतने बड़े थे जितने कि बड़ा कुत्ता था। And much more nimble and fierce, जिसकी वजह से क्या होता है कि वो हर कोई उसे जीता जागता महसूस होता था और उसका डर पैदा करता था। ठीक है, मतलब जो Gulliver था उसको डर, Gulliver नहीं यहाँ पे कौन है, हाँ Gulliver ही है, हाँ ओके सॉरी Gulliver ही है। तो Gulliver हर चीज़ से डर जाया करता था। तो their trail was about six feet long, तो क्रैडल के चारों तरफ मतलब कि जो बाउंड्री बनाई गई थी वो लगभग छः फीट लंबी थी, ठीक है, ताकि अंदर कोई प्रवेश ना कर सके। Farmer's daughter was very kind, जो किसान की जो लड़की थी वो तो मतलब कि काफ़ी दयालु थी। She made cloth for me, उसने उसके लिए कपड़े बनाए। But their clothes were thicker, लेकिन उसके कपड़े काफ़ी मोटे थे। She also washed my clothes, उसने मेरे कपड़े भी धुले। She taught me their languages, और उसने मुझे अपनी लैंग्वेज को पढ़ाया भी। When I pointed the something she would tell me its name in her languages, ठीक है, जब मैंने इशारे में कुछ बात करने की कोशिश की तो अपने भाषा में अपना नाम बताया, ठीक है। Repeated the sound two or three times, जिसको उसने दो या तीन बार उसको दोहराया। इन अ फ्यू डेज, कुछ दिनों बाद, I was able to ask for whatever I wanted, ठीक है, जिससे मैं क्या है कि उससे कुछ कह सकता था और मांग सकता था। She gave me the name of the little man, उसने मेरा नाम लिटिल मैन रखा। She looked after me with a lot of care, मतलब उसने उसका काफ़ी अच्छा ध्यान भी रखा। She never left my side as long as I was there, और उसने मेरा साथ नहीं छोड़ा जब तक मैं वहाँ पे था। I called her the little nurse, मैंने उसे लिटिल नर्स कह के बुलाया। यहाँ पे टफ वर्ड मीनिंग है, टफ वर्ड मीनिंग अंडरटुक मतलब समझ जाना, वॉयज मतलब समुद्री यात्रा होता है, डिस्कवर मतलब खोजना, स्क्रीन मतलब चिल्लाना होता है, डिलीशियस मतलब होता है जायकेदार, टेरिबल मतलब होता है कि डर के मारे, स्कोल्डेड मतलब कि डांट खाना, डिलाइटेड मतलब खुश होना, एप्रन एक गारमेंट का कवर होता है जो खा कुछ बनाते हैं काम करते हैं पहना जाता है, गेस्चर का मतलब इशारा करना होता है, क्रैडल बच्चे के लिटाने की जो पालना होता है उसको कहते हैं, और निम्बल मतलब होता है जीता जागता। नेक्स्ट आपके क्वेश्चंस और आपके कुछ एक्सरसाइज यहाँ पे कर रखे हुए हैं, इसकी फ़ोटोज़ मैं आपको भेज दूँगा, ठीक है।
और जो क्वेश्चन आंसर्स है वो मैं आपको लिख के भेज दूँगा, इसके फ़ोटोज़ आपको मिल जाएंगे। Then now thank you so much, have a nice day, bye bye, take care to everybody, thank you so much.